हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, मैं Sadhna Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करूंगी सावन के अंतिम सोमवार यानी कि चौथे सोमवार। जैसा कि इस बार सावन में चार सोमवार पड़ रहे हैं, तो चौथा सोमवार सावन महीने का अंतिम सोमवार है। इस अंतिम सोमवार को ऐसा क्या कर लिया जाए जिससे वर्षों से रुकी हुई आपकी कामनाएं पूर्ण हो। मुझे पता है आप सभी ने पूरे सावन महादेव की बहुत विधि विधान से मन से आराधना की, पूजन किया। कुछ ऐसे विशेष कारण थे जिनके लिए आपने बहुत सारे मन्नतें की और आपने बहुत सारा व्रत किया, अनुष्ठान किया, बहुत सारे उपाय किया, लेकिन अब तक दुर्भाग्यवश वो चीज़ें पूर्ण नहीं हुई। मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगी कि आप में कोई कमी थी या फिर महादेव ने आपकी सुनी नहीं, ऐसा नहीं होता है दोस्तों। महादेव हमेशा सबकी सुनते हैं, हम सबकी सुनते हैं। दिक्कत ये होती है कि हमारे पाप कर्म ही इतने बड़े होते हैं जाने अनजाने में जो हमसे हो ही जाते हैं और उससे हमें दुख मिलता है और इसको कटते कटते इतना समय हो जाता है कि हम उससे निराश हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। तो आज जो मैं उपाय बना बता रही हूँ आपको, इस उपाय को आप गांठ बांध करके रख लीजिए, क्योंकि हंड्रेड परसेंट कहें तो शत प्रतिशत आपकी कामनाओं को पूर्ण कराता है ये उपाय। दोस्तों, शिव महापुराण में लिखा गया है इस उपाय को कि जो कोई व्यक्ति यदि इस कामना किसी कामना के लिए इस उपाय को कर लेता है तो निश्चित रूप से उसकी कामनाएं पूर्ण होती हैं। sawan ka antim somvar, देखिए बताना तो मैं आपको ये उपाय पहले ही सोमवार चाहती थी, लेकिन मैंने सोचा आप इस उपाय को आप जो है अपनी पूजा आराधना संपूर्ण तरीके से करके पूरी तरह से संतुष्ट हो जाएं। फिर अब ये अंतिम सोमवार है, आप आज के दिन अब आपको क्या करना है इस विधि पे ध्यान रखिए। चीज़ें काफ़ी आसान है, आप अपने घर में भी रखे होंगे। एक चीज़ की समस्या है जो कि आप ला सकते हैं, कर सकते हैं। तो देखिए आप पूरे विधि विधान से आप इस वीडियो को करें। एक चीज़ मैं बता दूं आपको कि इस वीडियो को आज के, वैसे तो मैं ये बात नहीं करती हूँ लेकिन फिर कह रही हूँ आपको कि पूरे ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि यदि आपने एक चीज़ भी ध्यान नहीं दिया, आपका ध्यान भटका, तो समझिए कि आपकी बातें जो है वह समझ से परे हो सकती है। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए करना ये है आपको कि पूरे जो शिव महापुराण का निचोड़ मैंने देखा, जितने भी दिनों से मैं पढ़ रही हूँ, अब तक भी पढ़ती आ रही हूँ, महादेव की कृपा से मैं पढ़ती ही आ रही हूँ, तो जितनी चीज़ों में मैंने देखा एक चीज़ को बहुत अधिक महत्व दिया गया है मनोकामना की पूर्ति के लिए, वो है दोस्तों पार्थिव लिंग की पूजा करना। देखिए पार्थिव लिंग की पूजा यदि जिस विधि से मैं बताने जा रही हूँ उस विधि से आप यदि किए तो निश्चित रूप से आपकी कामनाएं जो है वह पूर्ण होती है। किस विधि से पूर्ण होती है, किस तरीके से पूर्ण होती है, सबसे पहले तो पार्थिव शिवलिंग की व्यवस्था करनी है आपको कि कैसे मिट्टी लाएंगे। तो यदि आपके आसपास नदी, सरोवर, जलाशय कुछ भी है तो आप उसमें से मिट्टी ले आइए, और नहीं है तो आप थोड़ी सी मिट्टी पीपल के जड़ से ले। देखिए बहुत बड़ा शिवलिंग बनाने की आवश्यकता नहीं है, आप अपने अंगूठे के आकार का बना सकते हैं छोटा शिवलिंग, और उनका पूजन करके उनका विसर्जन करते हैं। अब जब आप मिट्टी ला ले आए तो मिट्टी को ले आने के बाद आपको शुद्ध करना होता है। मिट्टी को शुद्ध करने के लिए जो है महादेव का नाम लेते हुए माँ गंगा से बेहतर तो कुछ भी नहीं है। आप जैसा कि जानते हैं हम लोग घर में पवित्रीकरण हो करना हुआ, कुछ भी करना हुआ तो माँ गंगा को ही स्मरण करते हैं। तो अब आपको मिट्टी को माँ गंगा का जल जो है छिड़क करके इसको पवित्र करना है, मिट्टी को रख दीजिए। अब आपको शिवलिंग निर्माण करना है, विधि आपको पता है, यदि नहीं पता है तो चैनल पर देख लीजिए आप कि मिट्टी का शिवलिंग कैसे बनाए तो आ जाएगा। अब आपको शिवलिंग का निर्माण करना है। ये शिवलिंग का निर्माण आपको कब करना है, किस प्रकार करना है, ये समझिए आप। सबसे पहले तो आपने जैसे तीन सोमवार में पूजा की, उस तरह आज भी आप पूजा करेंगे। मंदिर जाकर अभिषेक किया तो आज भी मंदिर जाइए, घर पे किए तो घर पे करिए, जैसे की आपने वैसे ही करिए। पूरी पूजा आपकी संपूर्ण हो जाने के बाद थोड़ा आपको समय देना होगा दोस्तों, क्योंकि कोई चीज़ इस तरह से आसानी से हमें प्राप्त नहीं होती है बिना परिश्रम, बिना मशक्क़त, बिना किसी तपस्या के। तो समझिए आज के दिन आपकी तपस्या है, व्रत तो आप रखे ही होंगे, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो अब आपको मिट्टी का शिवलिंग निर्माण करना है। देखिए शिवलिंग निर्माण करते समय लोग गलतियाँ क्या करते हैं कि उसको एक साधारण सा खिलौना समझ करके बनाते हैं। दोस्तों कहता है शिव महापुराण में ये बात बताई गई है कि आप शिवलिंग का निर्माण कर रहे हैं। देखिए अधिक इस पूजा का फल आपको क्यों प्राप्त होता है? इसीलिए प्राप्त होता है क्योंकि आपने शिवलिंग का स्वयं निर्माण किया। शिवलिंग निर्माण करना, ध्यान दीजिए मेरी बात को, एक स्वयं में बहुत बड़ा पुण्य का काम है जिसे आप जानते भी नहीं हैं। प्रायः लोग जो है मिट्टी की तरह, खिलौने की तरह शिवलिंग का निर्माण करते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है दोस्तों। यदि इस बात को आप जानेंगे तो बिल्कुल रोंगटे खड़े हो जाएंगे आपकी मिट्टी का शिवलिंग यानी कि पार्थिव शिवलिंग निर्माण करते समय। तो आपको हमेशा मंत्रों का जप करते रहना है, आह्वान करते रहना है, क्योंकि आप बहुत छोटा काम नहीं कर रहे हैं, इस बात का ध्यान रखिए। आप एक बहुत बड़ा कार्य कर रहे हैं, इसलिए ही आपकी मनोकामना पूर्ण होती है, क्योंकि आपने स्वयं शिवलिंग निर्माण किया। तो ये चीज़ बहुत बड़ी है जो कि ध्यान देने वाली है। मिट्टी का शिवलिंग निर्माण कर लें आप। निर्माण करने के बाद आप उनको छोड़ करके तभी जाएं जब आप उनका पूजन कर लें। तो आप पूजन की तो ये हो ही नहीं सकता कि आप सारी सामग्री इकट्ठा करके कुछ ना कुछ ज़रूर कमी हो ही जाती है। तो सबसे पहले उस पर या तो एक बेल पत्र रख दें या फिर थोड़ा सा अक्षत चिपका दें, कुछ चढ़ा दे महादेव को, उसके बाद आप जा सकते हैं कहीं पूजन करने के लिए। क्योंकि कहा गया है शास्त्र में कि यदि आप शिवलिंग निर्माण करके छोड़ देते हैं तो उस पूजा का फल इंद्र को चला जाता है, वो ले जाते हैं आपका शिवलिंग जो आपने बनाया उसको पूजित कर देते हैं। तो इसलिए तुरंत पूजन कर देना चाहिए जो आपने शिवलिंग बनाया। तो अब आपको करना यह है कि जो आपने मंदिर में पूजन किया वो चीज़ें तो आपने की है, अब भगवान शिव का षोडशोपचार पूजन करना है। अब इसमें करना यह है कि आपको पंचामृत का अभिषेक करना है। देखिए पंचामृत का अभिषेक सर्व सुख प्रदायक होता है। मैं ये एक जो आपकी वीडियो है जिसमें मैंने बताया था, आपको याद तो नहीं आ रहा है टॉपिक कौन सा था, लेकिन बताया था मैंने उसमें, तो बताया था कि पंचामृत का अभिषेक सर्व सुख प्रदायक है। ये पांच चीज़ें अपने आप में ही सभी शक्तियों को निचोड़ करके, यानी कि एक कहें तो साधारण सा शब्द बताया गया पंचामृत, तो जिससे अभिषेक आपको आज के दिन करना है। इंतजाम अब आप कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों एक चीज़ और जानना है आपको कि जब आप कोई कामना पूर्वक पूजा करते हैं तो उस पूजा के नियम थोड़े कड़े होते हैं। तो इसलिए मैं ये नहीं कहूँगी कि जो चीज़ें आपको मिल सके उनसे पूजा कीजिएगा। मैं ये कहूँगी कि आप थोड़ी सी परेशानी झेलिए, लेकिन इन चीज़ों को इकट्ठा कीजिए। दूध, दही, घी, शक्कर, शहद।
और ये चीज़ें जब आप इकट्ठा कर लें तो आप इनसे सबसे पहले महादेव जी को स्नान कराएं। उसके बाद साधारण जल से शुद्धोदक स्नान कराया जाता है। दोस्तों हर एक अभिषेक जब आप कर लें, जैसे आपने दूध गिराया तो थोड़ा सा जल गिराइए, इसको शुद्धोदक स्नान करा कहा जाता है शास्त्रों में। तो ये कराइए, यानी कि हर एक द्रव्य से स्नान कराने के बाद शुद्धोदक स्नान जो कि जल से होता है तो ये करा दीजिए। अब बारी आती है आप भगवान महादेव को वस्त्र अर्पित करेंगे। तो वस्त्र में जैसा कि यदि आपने सफ़ेद कपड़ा अर्पित करना है तो आप कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं तो मौली जो कि वस्त्र का स्वरूप मान करके उसको देवता को चढ़ाया जाता है। तो आज भी भगवान भोलेनाथ को वस्त्र का स्वरूप करके मौली चढ़ाएं। उसके बाद जो है आप भगवान भोलेनाथ को यदि भस्म है तो वो चढ़ाएं और सारी जो फूल पत्तियां आपको मिले वो चढ़ा दें। आप जानते भी हैं इसलिए मैं बहुत ज़्यादा विस्तृत नहीं कर रही हूँ। अब विशेष आपको ये करना है दोस्तों कि 108 बेलपत्र, ये ध्यान रखिएगा कि ये आपके कामनाओं को पूर्ण कराने की कुंजी है, इसको आपको ज़रूर ध्यान रखना है। तो 108 बेलपत्र आप ज़रूर आज इंतजाम कर लेंगे, क्योंकि सारे मंदिरों के बाहर आपको बेलपत्र आज बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। तो आप इनको ढूंढ करके लाइए और 108 बेलपत्र को भली भांति साफ कर लीजिए। साफ करने के बाद जो है आप इनसे चंदन से, चाहे आप कोई चंदन हो, अष्टगंध हो, आप उससे राम राम लिखिए। देखिए आप ओम नमः शिवाय लिखे तो भी चल जाएगा, लेकिन आज चलने वाली बात मैं बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ, आपकी कामनाओं को पूर्ति कराने वाली बात कर रही हूँ। अब मैं बताते जा रही हूँ आपको कि क्यों आप ओम नमः शिवाय लिखेंगे तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा असरदार है ये मंत्र, लेकिन उससे भी ज़्यादा असर होता है जब आप राम नाम लिख करके बेलपत्र चढ़ाते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए सारी दुनिया जो है महादेव पे जलाभिषेक कर रही है और जब आप उनके इष्ट देव का नाम बेलपत्र पे लिख के उनको अर्पित करते हैं तो कहें तो उनका जो है कि आसन बिल्कुल आपके लिए हिलने लगता है, उनका ध्यान आपके ऊपर जाता है। जो भक्त, जो जातक इस तरह के बेलपत्र उनके ऊपर अर्पित करता है, तो ओम नमः शिवाय लिखे बहुत अच्छा, लेकिन राम नाम लिख के जब आप अर्पित करते हैं तो अति उत्तम, इसका कोई मतलब कहें तो तोड़ ही नहीं है। तो आपको 108 बेलपत्र पे राम नाम लिख करके आप संध्या तक ये पूजा कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है, क्योंकि पूरे दिन आज के दिन पूजन होता ही है। तो आप जो है इस तरह की व्यवस्था आप पहले कर लें, जब भी हो शाम से पहले आप ये पूजा संपन्न कर लें। तो 108 बेलपत्र लेकर के और आपको एक एक बेलपत्र पे एक एक अक्षत रखनी है, तो इसलिए आप बिना टूटे हुए चावल भी इंतज़ाम कर लें। देखिए ऐसे चावल जब आप रेगुलर वाले बिनने लगेंगे तो आपको समस्या होगी। जो पुलाव वाले चावल आते हैं उनको देखेंगे तो आपको बिनना बहुत आसान हो जाएगा, उनमें टूटे हुए चावल होते ही नहीं है, होते भी हैं तो बहुत कम होते हैं, तो उनको आप ले लीजिए और एक एक बेलपत्र के साथ एक एक अक्षत चिपकाते हुए आप इनको महादेव को समर्पित करते जाए। दोस्तों कहा गया है रावण संहिता में कि इस तरह के जो बेलपत्र होते हैं वो निश्चित रूप से आपकी कामनाओं की पूर्ति कराते हैं, इसलिए 108 की संख्या में ये चीज़ें चढ़ाई जा रही हैं। वो भी आज के दिन, जो कि सावन महीना भगवान भोलेनाथ के बहुत ज़्यादा करीब कहा जाता है और आज के दिन यानी कि सोमवार के दिन सोने पे सुहागा का काम करता है। तो जो चीज़ें पूरे सावन मास में आपको प्राप्त नहीं हुई, जो मनोकामना आपके सावन मास में पूर्ण नहीं हुई, वो मात्र शिवलिंग का निर्माण कर और इस विधि से पूजन करके मात्र 3 महीने के अंदर अंदर आपका जो भी कार्य होगा, जो भी कहे असंभव से असंभव कार्य आपका पूर्ण होगा। दोस्तों, असंभव शब्द का यहाँ पे प्रयोग किया गया है, तो इस चीज़ की इस गहराई को आप समझें कि असंभव क्यों कहा गया है, यानी कि जो चीज़ हो ही नहीं सकती वो चीज़ भी महादेव आपको जरूर देंगे। तो बस आपको ये ध्यान रखना है, जिस तरह मैंने बताया कि शिवलिंग निर्माण करते समय आपको ध्यान रखना है, पूजन के समय ध्यान रखना है। पूजन कभी भी मौन हो करके चुपचाप शांति से नहीं किया जाता है, हमेशा आप मंत्रों का जप करते रहें, कुछ नहीं तो कोई भजन गुनगुनाते रहें, कुछ नहीं तो शिव जी का नाम गुनगुनाते रहें, 12 ज्योतिर्लिंगों का नाम लेते रहें, जो भी आपको लगे, लेकिन कुछ ना कुछ करते रहें। थकान बस महिलाएं बहुत ज़्यादा उदास हो जाती हैं पूजा के वजह से, क्योंकि हमारा काम ही होता है दिन भर सारी तैयारियाँ करने के बाद जो है पूजन करने बैठते हैं तो चेहरे पे उदासी आती है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल प्रसन्नता के साथ आप महादेव को प्रसन्न करें। अब दूसरी चीज़ बताती हूँ आपको, ये उपाय तो एक उपाय हो गया जो कि आप सभी को अवश्य करना है। यदि आप किसी भी मुसीबत में फंसे हैं तो आज के दिन आप कर सकते हैं, नहीं मुसीबत में पड़े हैं तो आप महादेव को प्रसन्न करने के लिए इस उपाय को अवश्य करें। अब दूसरा उपाय आपको क्या करना है दोस्तों, आपको मंत्र पुष्पांजलि करनी है। मंत्र पुष्पांजलि का बहुत विशेष महत्व बताया गया है शिव महापुराण में। मंत्र पुष्पांजलि आपको करना है। आज मंदिर के बाहर आपको सफ़ेद फूल ढेरों मिल जाएंगे, तो आप सफ़ेद पुष्प ले लीजिए, हाथों में ले लीजिए और आपको बोलना है शिव तांडव स्तोत्र। दोस्तों, शिव तांडव स्तोत्र की महिमा तो इतनी ज़्यादा बताई गई है कि इसलिए बताई गई है कि आपके जो कष्ट होते हैं, कामनाओं कामनाएं होती हैं, उनको पूर्ण करते हैं। लेकिन आपको मंत्र पुष्पांजलि करते समय यदि ये शिव तांडव स्तोत्र कंठस्थ हो तब बहुत, मतलब कहें तो एकदम आंखें बंद करके जब आप ये कार्य करेंगे तो ऐसे लगेगा कि आप किसी साधारण मंदिर में नहीं हैं, बल्कि आप कैलाश पर्वत पे बैठे हुए शिव जी के चरणों में ये फूल अर्पित करते हैं। और दोस्तों, ये कहने वाली बात नहीं है, एक बार इस चीज़ को आप करके देखिए, एक बार आप शिव तांडव स्तोत्र को कंठस्थ कीजिए और फिर आप मंदिर में जाकर ये काम कीजिए। दोस्तों, ऐसा लगेगा कि आप किसी मंदिर में है ही नहीं, बल्कि आप साक्षात कैलाश पर्वत पे शिव जी का जो है फूलों से अभिषेक कर रहे हैं। तो अब चलिए, ये चीज़ अगर नहीं याद है आपको तो आप हाथों में फूल ले लीजिए और अपने मोबाइल, सभी लोग जो कि मंदिर लेके जाते ही हैं, तो आप मंदिर के मंदिर में जाइए मोबाइल लेकर के और वहाँ पढ़िए। देखिए, जिस समय मंदिर खाली हो उसी समय आप ये काम कर सकते हैं, क्योंकि प्रायः तो बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। तो आप शाम को चले जाएं और ले जा करके और पुष्प चढ़ाते रहें और शिव तांडव स्तोत्र का पाठ जो है मोबाइल में देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो आपको उचित लगे वो कर लीजिए। और कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप उसको शिव तांडव स्तोत्र को शुरू कर लीजिए, आप बस सुनते रहिए और ये मंत्र पुष्पांजलि करते रहिए। एक चीज़ ध्यान रखिए, ये मंत्र पुष्पांजलि में सबसे महत्वपूर्ण जो चीज़ होती है वो भावना होती है आपकी। यदि आपने ये कहा, कहा आपने ये किया तो निश्चित रूप से आपकी कामनाएं किसी भी स्थिति की हो, कोई भी हो, पूर्ण होती है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना होता है दोस्तों, क्योंकि देखिए कोई कामना आप भगवान से पूर्ण तो करा लेते हैं, लेकिन यदि वो कामना आपकी सच्ची नहीं होती हो तो बहुत दिनों तक आपके पास टिकती भी नहीं है। इसलिए उसी चीज़ की कामना करें जो आपके लिए हो और किसी और के लिए उसका मतलब कि किसी का नुकसान न हो आपकी कामनाओं से, इस बात का ध्यान रखें। तो दोस्तों ये जो थी बातें वो बहुत महत्वपूर्ण थी और जैसा कि मैंने बताया पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करते समय आपकी भावनाएं जो है बहुत महत्वपूर्ण होती होनी चाहिए। एक चीज़ बता दूं दोस्तों कि पार्थिव शिवलिंग का निर्माण लोग सामान्य में तो अच्छा ही समझते होंगे, लेकिन एक चीज़ बता दूं मैं कि अभिषेक करते समय ये शिवलिंग बिल्कुल भी टूटना बिखरना नहीं चाहिए, इसीलिए इसमें गाय का घी मिलाया जाता है ताकि अभिषेक करते समय मिट्टी के ऊपर से जल फिसल जाए और महादेव की प्रतिमा जो कि हमने शिवलिंग तैयार किया है वो बिल्कुल उसी तरह से रहे, अखंडित ना हो। इसके बाद शाम होने से पूर्व आपको इसका विसर्जन करना पड़ता है, यानी कि सूर्योदय सूर्यास्त के पूर्व ही आपको किसी नदी तालाब में इस, इनका विसर्जन करना होता है। देखिए गमले में तो मैं कह दूँ आपको विसर्जन आप कर भी दें, लेकिन दिक्कत ये होती है कि गमले की मिट्टी कभी पैरों में लग जाए, कभी कुछ समस्या हो जाए तो बहुत दिक्कत होती है। और घर में जो चीज़ें रहे तो उस पर कभी बैरों बच्चों का पैर पड़ गया, कभी अपना ही पैर पड़ गया, कभी गमले की मिट्टी निकाल करके हम कुछ भी मतलब कर लिए तो बहुत ज़्यादा दोष हो जाता है उसमें। इसलिए मैं कहती हूँ कि आपके आसपास कहीं नदी तालाब हो तो वहाँ विसर्जित करें, कुछ नहीं हो तो आप कहीं पे घर में ही किसी बर्तन में उनका विसर्जन कर लें और जाकर के पीपल के पेड़ की जड़ में, बरगद के पेड़ की जड़ में उन्हें गिरा दें। लेकिन घर में रखना बहुत अधिक जो है शुद्धता नहीं होती है, ये मेरी समझ से। अब आप गमले में भी इसका विसर्जन कर सकते हैं यदि आपको लगे कि उस गमले की मिट्टी कभी भी आपके पैरों में नहीं आएगी तो। तो इस बात का ध्यान रखिए दोस्तों। और पार्थिव शिवलिंग की महिमा मैं आप क्या कोई भी नहीं मतलब कह ही नहीं सकता आपसे, क्योंकि देखिए जब लंका पे विजय प्राप्त करना हुआ तो भगवान श्री राम जी सबसे पहले पार्थिव लिंग की स्थापना की, उनका विधि विधान से पूजन किए। तभी से ये मान्यता चली आ रही है कि जिसका जो है कामना पूर्ण पूर्ति नहीं हो रही है जिस व्यक्ति की, वो यदि पार्थिव लिंग की पूजा करेगा तो उसकी असंभव से असंभव कामनाएं, उसकी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। तो कल जो है sawan ka antim somvar है, आज के दिन आपको महादेव की विधिवत पूजा आराधना करें, शिवलिंग की पूजा करें, मंदिर में जाएं, तो ये सारी चीज़ करें। मंत्र पुष्पांजलि आपको अवश्य करना है, ये सारी चीज़ें जान लें आप। श्री राम नाम लिखा हुआ बेलपत्र महादेव को अति प्रिय है, इसकी भी महिमा का गुणगान करना असंभव है। तो आज के दिन आप ये कार्य करें। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी। भोलेनाथ आप सबकी कामना करें, यही मैं भोलेनाथ से प्रार्थना करूंगी। महादेव सब जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं सबकी इच्छा पूर्ण करें। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।